हेलो दोस्तो वेलकम टू माई चैनल सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और पैल आइकन को जुरूर दबाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए जैसे कि आप थमलेल देखी चुके हैं आज हम इंडिया जीके के बारे में बात करेंगे तो चलो शुरू करते हैं आज के टॉपिक पर आपके सामने पहला प्रस्शन है भारत में कितने राज्ये स्मूद्द तट रेखा है इसका जो सही अंसर है आप पास ओप्शन भी है 7, 8, 9, 10 इसका सही अंसर है 9 भारत में 9 राज्ये स्मूद्द तट रेखा है अगला कोईशन है विश्रव के 2.4% सेतरफल में भारत विश्रव की कितनी परतिसद जनसंख्या का पोशन करता है आपके पास ओप्शन है 11% 14% 17.5% 21% इसका जो सही उतर है वो है 17.5% जनसंख्या का पोशन करता है अगला कोईशन है भारत और पाकिस्तान के बीच अंतराश्टिय सीमा किसके द्वारा सीमांकित की गई है अप्सन है मैक मोहन लाइन, डूरन लाइन, रैड क्लिफ लाइन, मैगिनोट लाइन जो उसका सही अंसर वो रैड क्लिफ लाइन है उसने बारत और पाकिस्तान के पीच अंतराश्टी सीमा रैड क्लिफ लाइन दौरा सीमांकित की गई थी अगला कोशन है अरवली एवं विद्धिय स्रिंखलाओं के मद्य कौन सा पठार सिथ है आपके पास उप्षन है मालवा का पठार, छोटा नागपूर का पठार, धकन का पठार, प्रायदीपिय पठार इसका जो सही अंसर वो है मालवा का पठार और अवली एवं विद्धिय स्रिंखलाओं के मद्य में है मालवा का पठार अगला कोशन है निमनलिक्त नदियों में से कौन सी एक विनाशक नदी कहलाती है अप्सन है नर्मदा, तापी, कोसी, घंडक जो इसका संजान सर्व कोसी है कोसी एक विनाशक नदी कहलाती है अगला कोशन है निमनलिक्त में से किस नदी को वृत गंगा के नाम से जाना जाता है गोदावरी, महानधी, कृष्णा, कावेरी इसको सही उत्तर है गोदावरी को वृद गंगा के नाम से जाना जाता है किसको गोदावरी को वृद गंगा के नाम से जाना जाता है अगला कोशिन है हिमाल्य काटकर एवं भहकर आने वाली नदियां है सतलुच, सिद्धू, गंगा Option 2, ब्रहंपुत्तर, सतलुच, सिद्धू Option 3, ब्रहंपुत्तर, सिद्धू, गंगा Option 4, सतलुच, ब्रहंपुत्तर या मुना जो इसका सई अंसर वो है मान्सरोव से तपवन से जो हमारी बागरती नदी है वो हमारे गोमुक से निकलती है याद रखीगा अगला कोशन तीही बांद निमलिक में से किन दो नदीयों के संगम पर स्थित है अपसन है गंगा वा यमुना बागरती वा अलकनन्दा बागरती वा बिलंगाना अलकनन्दा वा मंदकीनी अपका जो सही उत्तर है वो है बागरती अलक नई नई सोरी जो सही आंसर है वो है बागरती एवं बिलंगाना जो तीहरी बांद में दो नदीयों के समंगम में स्थित है अगला कोशन है उम्यम जील किस राज्य में स्थित है? अप्सन है मनिपूर, निंजोरम, मेगाले तिरिपूरा जो इसका सही अंसर है वो मेगाले है मेगाले में उम्यम जील स्थित है अगला कोशन है भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य है उत्तरप्रदेश, परश्रिम बंगाल, अंदरप्रदेश, पंजाब यह तो आपको आता ही होगा क्योंकि आपने पिछली कक्षाओं में भी पढ़ा है साय टैंत कक्षा में भी यह बुक है एक जिसमें यह कोशन पाया जाता है जो इसका सही अंसर है परश्रिम बंगाल, परश्रिम बंगाल में चावल उत्पादक है अगला कोशन है नारियल उत्पादन में भारत का विश्यम में कौन सा स्थान है प्रथम है दिवत्य है, तिरित्य है, चतूर्थ है इसको सही अंसर वो तृतिया है भारत का विश्यम में तृतियास्तान आता है अगला कोशन है जूट सबसे अधीक कहां होती है Option है मुंबई, करनाटक, बंगाल का डेल्टाई सेतर, आंदरपरदेश जो हमारे सहिं अंसर है वो है बंगाल का डेल्टाई सेतर में हमारे सबसे ज़्यादा जूट पाई जाती है अगला कोशन है नीमनलिक्त राज्जों में से किस राज्जे को जयावी खेती करने वाली प्रत्म राज्जे गोसित किया गया था जो इसका सही अंसर है वो है सिक्किम को प्रथम राज्य गोसित किया गया था जैविक खेती करने वाला अगला क्वेशन है नीमल में से किस स्टार्ण पर वीदू जल सकती पैदा की जाती है जो इसका सही अंसर है वो है मैटूर मैटूर में वीदू जल सकती पैदा की जाती है अगला क्वेशन है भारत में निमलिक्त राज्यों में से कौन सा एक नमक का अग्रहनी उतपादक है जो इसका सही आंसर है वो है गुजरात में नमक का अग्रहणी उत्पादक है अगला कोशन है भारत में प्रथम रेलवे लाइन किसके शाषिनकाल में बिचाई गई थी जो इसका सही आंसर है वो है लौड डलहोजी लौड बैटक जो इसका सही आंसर है वो है लौड डलहोजी भारत में प्रथम रेल वे लाइन लौड डलहोजी साषिनकाल में बिचाई गई थी अगला कोशन भारत की प्रथम वीदू संचालिस रेलगाडी थी धक्कन कियोईन, फेरी कियोईन, नाइट कियोईन, हैवन कियोईन इसको जो आंसर है वो डक्कन क्यूईन भारत की प्रथम विदू सन्चालिस वेलकाडी थी अगला कोशन है एन लास्ट कोशन एयर इंडिया का मुखालिया कहां स्थित है ओप्सन है मुंबाई, नई दिल्ली, कॉलकाता, चन्नाई जो हमारा एयर इंडिया का मुखालिया है वो हम मुंबाई में स्थित है याद रखिएगा